अरे बाराती आ गए।
दीदी, दूल्हा तो घोड़ी पर नहीं, हीरो पर आया है। मेरा हीरो है, हीरो पर ही आएगा।
अब बारात घोड़ी पर नहीं, हीरो पर आएगी। आलीशान से शादियों के कपड़ों की खरीद पर हर रोज मिल रही है एक लाख की हीरो स्कूटर गिफ्ट। तो जोर शोर से शादी की शॉपिंग कीजिए।
आपका जिससे हो मान आलीशान।
TNC apply.
वाड़ी स्थित टेकड़ी वाड़ी में एक घर के अंदर ऊपर मंजिल पर एक युवक के सिर और गर्दन पर वार करके बेरहमी से हत्या कर देने की क्षेत्र में सनसनी फैली हुई है।
मिली जानकारी के अनुसार वाड़ी की टेकड़ी वाड़ी में दिन दहाड़े एक युवक की बेरहमी से हत्या कर दी है। यह घटना मंगलवार के दोपहर को घटी है। मृतक की पहचान लिखित उर्फ लक्की घनश्याम आड़े उम्र 28 साल है। लिखित साई नगर दाभा में रहता था। लिखित अपने पिताजी के ट्रांसपोर्ट और जेसीबी के काम में अपना हाथ बटाता था। हमेशा की तरह आज भी मृतक लिखित आड़े अपने दोस्तों के साथ टेकड़ी बाड़ी जिला परिषद स्कूल के बाजू वाले साइड के घर के ऊपरी मंजिल पर अपने दोस्त विक्की लोखंडे के यहाँ दारू पीने बैठा था। हमेशा विक्की लोखंडे के यहाँ दोस्त दारू तथा गांजा बैठकर पीते होने की जानकारी है। दोपहर को लिखित और आरोपी सागर घोष दारू गांजा पीने बैठे थे। तभी आपसी विवाद में धारदार शस्त्र से लिखित को सागर ने जबरदस्त सिर पर मारा। आरोपियों ने वार करते देख विक्की लोखंडे चिल्लाते बस्ती में गया। आरोपी वहां से फरार हो गए। मामले की जानकारी मिलते ही घटनास्थल पर DCP Anurag Jain, ACP Satish Gunav, Wadi PI Rajesh Tatkare, Hingna PI Vinod Godbole पहुंचे। मामले का पंचनामा किया और शव परीक्षण के लिए सरकारी अस्पताल में भेजा गया। खबर लिखे जाने तक अपराध दर्ज होने का था। आगे की जांच वाड़ी पीआई राजेश तटकरे के मार्गदर्शन में जारी है। जानकारी है कि सागर उर्फ आरुष घोष उम्र 26 साल साई नगर निवासी टाटा एस चलाता है। लिखित आड़े विक्की लोखंडे के साथ बैठा था। तभी अचानक आरुष आया और उसने धारदार शस्त्र से लिखित के ऊपर वार की, जिससे लिखित की जगह पर ही मौत हो गई। लिखित को एक लड़का है जो चार साल का है। लिखित की पत्नी गृहिणी है। लिखित के ऊपर पाँच साल पहले का मर्डर भी है, जिसको लिखित ने पत्थर से कुचलकर मौत के घाट उतारा था। लिखित और आरुष घोष दोनों दोस्त होने की जानकारी है। दोनों साथ में बैठकर गांजा और दारू पीते थे। आरुष के पिता ऑटो चालक है। जैसे ही मर्डर करके आरुष अपने घर पहुंचा, उसने अपने पिताजी को मर्डर करने की जानकारी दी तो वैसे ही आरुष के पिताजी ने आरुष को वाड़ी थाने में लाया और अपराध करने की जानकारी कबूली की। इस संबंध में विक्की लोखंडे को भी हिरासत में लिया गया है। विक्की से भी पूछताछ चालू की गई है। मंगलवार को हुई इस घटना के बाद बुधवार को पुलिस आयुक्त रविंद्र सिंगल ने घटनास्थल को भेंट दी। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।